हेलो प्यारे students, my name is saifulnisbah, welcome to my earth study channel. आज हम पढ़ने वाले हैं आपकी पोएम के question answers and one shot revision. ठीक है, आपकी पोएम का नाम है the school boy. Previous videos में हमने डिटेल में आपकी पोएम को कंप्लीट किया था। इस वीडियो में हम one shot revision देखने वाले हैं आपका और question answer, सारे ही Question answer हम यहाँ पर देखने वाले हैं। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आपका one shot revision, ताकि आप लोगों का जल्दी से रिवीजन भी हो जाए और Question answer भी कंप्लीट हो जाए। Introduction. In this poem a school boy speaks. He is an unhappy child. His childhood is crushed in the name of learning and teaching. अभी बच्चों आपकी पोएम लिखी थी विलियम ब्लेक ने। ठीक है, इसमें जो बच्चा है होता है वो, अ, पोएम को स्पीक यानी नरेट कर रहा होता है पूरी पोएम को। एक स्कूल बॉय है, ठीक है, और ये जो बच्चा है वो काफ़ी दुखी है अपनी, अपने चाइल्डहुड से, because अपने चाइल्डहुड से नहीं बच्चों, मतलब ये अपने जो इसके चाइल्डहुड डेज हैं ये उसमें इंजॉय नहीं कर पा रहा है और इस वजह से बहुत ज़्यादा अनहैप्पी है। Because इसे सिर्फ सिखाया जा रहा है, लर्न करवाया जा रहा है, इसकी वजह से बहुत ज़्यादा अनहैप्पी है। अब क्यों? क्योंकि वो अभी आगे बताएगा आप लोगों को। Happy morning. The boy likes the morning. He is pleased to see the trees and the birds. The distant sound of the huntsman's horn is pleasant. He wants to sing with the skylark. In brief, the nature seems to offer a sweet company. अब जो वो बच्चा है, स्कूल बॉय है, उसको जो है मॉर्निंग बहुत अच्छी लगती है और, अ, जो ट्रीज़ हैं, जो बर्ड्स हैं, उसको बहुत अच्छी लगती हैं सारी चीज़ें। और दूर से जो हंट्समैन के हॉर्न बजाने की आवाज़ आती है उसको, और जो स्काई लार्क है ऐसा लगता है वो उसके साथ गा रही है, ब-, स्कूल जो बच्चा है उसके साथ गा रही है स्काई लार्क, तो उससे नेचर की कंपनी उसे बहुत अच्छी लगती है, यानी सब कुछ उसे बहुत अच्छा लगता है मॉर्निंग में। ये सारी चीज़ें, इन सारी चीज़ों के साथ जो ये, जो उसे लगता है ये सारे मेरे फ्रेंड्स हैं, उसे इनकी कंपनी बहुत अच्छी लगती है। अनहैप्पी मॉर्निंग। अब उसकी अनहैप्पी मॉर्निंग कब होती है? जब however his morning hours pass unhappily, he lives a worrisome life in the school, neither the books nor the teachers lecture interest him. अब उसे अनहैप्पी मॉर्निंग कब होती है उसकी? जब उसे स्कूल के लिए उठना पड़ता है सुबह, और जो, अ, उसको ना स्कूल जाना पसंद है, और तो और जो उसके टीचर के लेक्चर होते हैं और बुक्स होती हैं, उसे किसी चीज़ में भी इंटरेस्ट नहीं आता है, क्योंकि जो, जो वहाँ पर टीचर हैं वो बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट हैं, बिल्कुल भी उसको मज़ा नहीं आता है पढ़ने में, इसीलिए वो एकदम, अ, सर झुका के वहाँ पर बैठा हुआ होता है। Childhood. The pleasure of childhood, childhood is in being free and happy like a bird. अब एक चाइल्डहुड, एक बचपना जो होता है वो कैसा होता है? एक बर्ड की तरह, मतलब फ्री बर्ड, फ्री, इंसान, बच्चा जो है वो फ्री रहना चाहता है एक बर्ड की तरह। जैसे बर्ड जो है वो कब खुश होती है? जब वो आसमान में खुला, खुले आसमान में उड़ती है और जब वो पिंजरे में बंद नहीं होती तब वो बहुत ज़्यादा खुश होती है। इसी तरह बच्चों को भी तभी खुशी मिलती है जब वो फ्री होते हैं। But a child is put in the school just as a bird is put in the cage, so the child is as unhappy as a caged bird. अब जैसे एक चाइल्ड, एक बच्चे को जब स्कूल में भेज दिया जाता है और बिल्कुल इसी तरह जैसे बर्ड को केज में बंद कर दिया जाता है, तो इसीलिए बच्चा बिल्कुल खुश नहीं है, जैसे उसे एक बर्ड की तरह केज में बंद कर दिया, उसे ऐसा लगता है। द पेरेंट्स, अब जो हमारे पोएट हैं वो पेरेंट्स से क्या बोलते हैं? The parents should understand their fault. और पेरेंट्स को अपनी गलती को समझना चाहिए। Depriving the child of joy and freedom means depriving the world of its spring. अब उसके लिए जो बच्चे के जो यूथफुल डेज़ होते हैं, एक स्प्रिंग डेज़ की तरह होता है, जो जिसको खिलना होता है अच्छे तरीके से, उसे खुशी मिलनी चाहिए, फ्रीडम मिलनी चाहिए, तभी तो वो डेवलप हो पाएगा। It is like nipping the buds and flowers from the plants. ये बिल्कुल बर्ड्स की निपिंग की तरह होता है, यानी जो छोटे छोटे बर्ड्स होते हैं उनकी तरह होते हैं। जो कलियाँ होती है फ्लावर्स, प्लांट्स के जो फ्लावर्स होते हैं, बिल्कुल उसी तरीके से ये चाइल्डहुड डेज़ इनके होते हैं। The world is a sorrowful place without happy childhood. ये वर्ल्ड बिल्कुल दुखी है, सोरोफुल है, एक सोरोफुल प्लेस है अगर हैप्पी यानी बिना हैप्पी चाइल्डहुड के बिना, यानी अगर हम मान लो अगर बच्चा है वो दुखी है तो क्या कुछ अच्छा लगेगा? नहीं, बल्कि अगर हैप्पी चाइल्ड होगा उसे हम कितने इंटरेस्टिंग वे में अगर हम सिखाएंगे पढ़ाएंगे तो उसको भी अच्छा लगेगा, वो भी खुश रहेगा और हम लोग भी खुश रहेंगे। तो इसी, इसीलिए पेरेंट्स को भी समझना चाहिए, टीचर्स को भी समझना चाहिए, बच्चों के लिए चीज़ें इंटरेस्टिंग बनानी चाहिए, वो बोर नहीं होने चाहिए, ठीक है। तो ये नरेटर हमें बताते हैं। The summer, the summer of joy. In the absence of a happy childhood, we shall have a winter of sorrow. The summer heat of joy will never be there. तो ये थी आपकी पोएम। अब, अब बच्चों हम आपके टेक्स्ट बुक क्वेश्चंस को जल्दी से कंप्लीट करते हैं। Working with the poem, page 85, question number first है आपका, find 3 or 4 words phrases in stanza 1 that reflect the child's happiness and joy. अब हमें 2-3 फ्रेजेस लिखने हैं, स्टैंजा 1 से लेने हैं, जो कि चाइल्ड, जो कि बच्चे की हैप्पीनेस को बता रहे हैं, रिफ्लेक्ट कर रहे हैं। तो वो कौन से फ्रेजेस और वर्ड्स थे? The word phrases that reflect the child's happiness are the song of birds, ये जो बर्ड्स के सॉन्ग होते हैं, skylark and the sound of hunters horn, तो ये सारी चीज़ें बच्चों की है, बच्चे की हैप्पीनेस को रिफ्लेक्ट कर रही हैं, ठीक है।
Question number two, in stanza two the mood changes, which word phrases reflect the change mood. अब स्टैंजा, स्टैंजा जो सेकंड स्टैंजा है उसमें बच्चे का मूड किस तरीके से चेंज हो जाता है, हमें कैसे पता चलता है, वो हमें फ्रेजेस बता रहे हैं यहाँ पर। तो the the words phrases reflecting the child's mood are, तो जैसे कि ड्राइव्स ऑल जॉय अवे, यानी मेरी सारी खुशियाँ छीन लेती है ये चीज़ कि जब मुझे स्कूल के लिए उठना पड़ता है। Cruel eye outworn of the teacher, यानी टीचर की जो, अ, ये क्रूएल आई होती है, यानी, अ, ओल्ड टीचर है और वो बहुत ज़्यादा गुस्से वाली हैं। साइंग एंड डिसमे, यानी डिसअपॉइंटमेंट और अनहैप्पी। तो ये सारे ही फ्रेजेस और वर्ड्स रिफ्लेक्ट कर रहे हैं बच्चे का मूड और वो अनहैप्पी है। Question number three, a cruel eye outworn refers to. अब जो स्टैंजा में ये जो, अ, क्रूएल आई आउटवॉर्न, अ, लिखा है, इसका क्या मतलब है? The classroom which is shabby noisy, यानी क्लासरूम बहुत शैबी है, गंदी सी है और बहुत आवाज़ आती है उसमें, तो इसका ये मतलब है? बिल्कुल नहीं। The lessons which are difficult uninteresting, तो इसका मतलब ये है कि जो लेसन्स है वो बहुत ज़्यादा, अ, अन-, अनइंटरेस्टिंग है, बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट है बच्चे के लिए। या फिर थर्ड है the dull uninspiring life at school with lots of work and no play. तो इसका जो आंसर होगा वो थर्ड होगा कि एकदम अनइंस्पायरिंग लाइफ है स्कूल पर, स्कूल में, क्योंकि वहाँ पर सिर्फ, अ, काम ही दिया जाता है बच्चों को, खेला, खिलाया नहीं जाता है, बिल-, बिल्कुल बोरिंग तरीके से पढ़ाया जाता है। तो ये इसका मीनिंग थर्ड है, ठीक है। मतलब बिल्कुल भी इंस्पायरिंग नहीं है, टीचर बिल्कुल इंस्पायर नहीं कर रही हैं बच्चों को, बस डरा रही हैं, धमका रही हैं और बिना खेल के वहाँ पर बस काम ही हुआ, हुआ, हुआ जा रहा है। तो इसलिए बच्चों को बिल्कुल मज़ा नहीं आ रहा, इसीलिए वो उनको क्रूएल आई बोल रहे हैं। क्वेश्चन नंबर फोर है आपका, nor sit in learning's bar worn through with the dreary shower, which of the following is a close paraphrase, paraphrase of the lines above. First, nor can I sit in a roofless classroom when it raining, when it is raining, nor can I learn anything at school through teachers go on lecturing and explaining, nor can I sit in the school garden for fear of getting wet in the rain. अब इसका क्या मीनिंग है इस लाइन का? Nor sit in learning bar worn through, uh, with the dreary shower, यानी जो भी लेक्चर्स स्कूल में उसे मिलते हैं और जो लेक्चर्स की बारिश बरसात करती हैं टीचर उन पर, यानी इसका मतलब ये है कि जो जितने भी लेक्चर्स वो दे रही हैं उनमें उसे बिल्कुल भी इंटरेस्टिंग, इंटरेस्ट नहीं है। तो इसका आंसर है आपका सेकंड, यानी nor can I learn anything at school through teachers go on lecturing and explaining. जो भी स्कूल में टीचर्स के थ्रू लेक्चर्स दिए जा रहे हैं, एक्सप्लेन किया जा रहा है, तो उन सारी चीज़ों के बारे में यहाँ पर बात हो रही है। तो ठीक है बच्चों, ये थे आपके बहुत छोटे से आपके Question Answer थे, थोड़े से थे बिल्कुल। तो यहाँ पर आपके Question Answer कंप्लीट होते हैं। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.